आने दिली में चिलचिलाती गर्मी दिन पर दिन बढ़ती जारी है जिस वज़े से लोगों को स्किन से जोड़ी कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है जैसे कि फंगल इंफेक्शन और घमोरी अगर आपके भी सरीर में इस प्रकार की कोई भी इंफेक्शन हो रही है तो आप इसे अंदेखा ना करें इससे आपके स्किन में और भी बहुत सारी समस्याओं उत्पन हो सकती है तो चलिए आज हम आपको दिली में एक स्किन स्पेशलिस डॉक्टर से बात करके बताएंगे कि आखिर कारें फंगल इंफेक्शन क्यों होता है इसके क्या उपाएं है और आप इसे किस तरीके से ठीक कर सकते हैं हासा नाम क्या है मेरा नाम दौक्टर शालनी कुनिया मेरा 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 15-10 मेंस किन सब्सक्रामा इस्पिरिंस किन तो हम अगर इस फंगल इंफेक्शन की बात करेंगे बहुत रीसेंट नहीं है बहुत टाइम से है और सो बेसिकली लोगों के इम्मुनिटी पे बहुत इस चीज का फरक पड़ता है तो जब जादा गर्मी होती है तो हमें जादा के पीच में यहां पर जायदा स्वेटिंग होती है तो इन एरिया में फंगल इंफेक्शन ज्यादा होता है उसको फंगस को एक अच्छा वाइंविय्मेंट के और यहां पर राश्ट यसा बन जाता है तो वो जो बेसिकली फंगस उसको दूख में अच्छे से फैलता है उसका वो basically food होता है और patients बहुत आते हैं summers में fungal infection के rash लेके आते हैं बहुत medicines pharmacy से भी लेते हैं जो नहीं लेनी चाहिए उससे complications बहुत हो जाते हैं जो हम medicines देना चाहते हैं कभी-कभी वो भी work नहीं करते हैं और जो pharmacy से over the counter medicines लेते हैं उससे skin खराब भी हो जाती है तो मेरा यह advice होगा कि आप कोई भी rash है, itching हो रही है, fungal infection में पहले itching बहुत होती है और rash जैसा बन जाता है जिसका एक red color का margin होता है जो बहार की तरफ फैलता है अगर ऐसा rash है तो आप जल से जल expert opinion लें और over the counter medicines लाने, यह treatable है और इसके लिए महीना, डेड़ महीना medicine चलती है और ठीक हो जाता है इसको लोगों के रिपूर है कि starting this one देखा ना करें इसे तरफ से comfort बहुत है अगर इसके उपाई के बाले कि कुछ ऐसे tips बता दें कि लोग कुछ पाई करें कि ना हो यह बिमारी है एक तु ब्रीदिबल कप्डे पहने ज्यादा टाइट फ्लोधिंग ना पहने ताकि वेंटिलेशन या स्वेटिंग सुख सके, that is important और इसमें हमारी इम्मुनिटी का भी बहुत बड़ा रोल होता है तो अपनी डाइट प्रापर रखें ताइम से सोना बहुत जरूरी है स्ट्रेस कम लें प्रानायाम बीधिंग एकसराइज बड़ा करें तो यह तो गया है पंगल इंक्शन दूसरा है एक फॉमनें घंवारी जो बच्पर को सुंते हैं तो फंगल इंफेक्शन अग्वारी में क्या डिफरेंस है और यह क्यों होता है जो फंगल इंफेक्शन है उसको एसे इन एक्सपर्ट हम तो देखके पहचान जाते हैं क्योंकि उसमें मार्जन रेड होता है और वह बहार की तरफ यह जो गमोरी होती है जो इक्रिंट ग्लांस होते हैं उनके ब्लॉकेट से होता है वह एक्सेसिव स्वेटिंग की वज़े से होता है और उसमें वैसे तो कभी-कभी यह सेल्फ लिमिटिंग भी होता है घमोरी मतलब एक तरह का राश एक जन्रलाइज राश जैसा हो जाता है दिए पहल्ड है उस तरह जादा ज्यादा होता-पूरी बॉड़र भी फैल सकता है इसके दो तीन टीन ही कभी-कभी ज़्यादा रेड इवह जाता है और इंफेक्ट भी हो जाता है कभी-कभी और अगर यह माइल्डा फॉर्म में है तो पूलर एरिया में जाने से जैसे बहुत जादा गरम एरिया को छोड़के थोड़ा अगर थंडे रूम में रहेंगे तो यह ठीक भी हो जाता है अगर ऐसा नहीं हो पार है तो आप एक्सपर्ट ओपीनियन में इसके लिए कि हम कुछ मेडिकेशन देते हैं इसमें खुशली भी बहुत होती है तो फॉल फॉर्मेंटेशन इसमें हेल्प करता है क्यालमें हेल्प करता है एंटी इस्टम एक्स हैं कि अजब स्वेटिंग जादा होगी तब होगी ताट इस वन में हम तो ये बच्चो छोटे-चोटे बच्चो में भी देखते हैं जो इंफेंट्स होते हैं अगर उनको उनके मदर ज्यादा कवर कर लेती है तो ये विंटर्स में भी हो जाता है तो बेसिकली कि वेंटिलेशन इस बेरी इंपॉर्फल्ट कॉटन क्लोधिंग वेंटिलेशन ओवर हीटिंग ओवर गर्मी जीए और कुछ में पिप्स जीए और वो सिर्फ सिंप्रमाटिक रिलीव दे सकता है वो उसका ट्रीक्मेंट नहीं है तो इसका भी अगर हम सही से कंस्वानिकल इस जी मौलेशन ऑुर्बद आने डिलीए और काम सही से क्वान सम्छन गर्मी नहीं है वेंग पिए भी जीए और गाहर हम सही है वेंटिलेशन जीए और को भी आप वेंग्वर्टिंग ऑाम